हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं S B I P S U direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें S B I P S U direct plan growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एस आई पी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। बात करते हैं S B I P S U direct plan growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि सेलेक्ट्रिकल या फिर थीमेटिक कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो रिटर्न है उनासी पॉइंट सात आठ परसेंट का। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में तैंतालीस पॉइंट पाँच सात परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न की बात करते हैं तो पाँच साल में उनतीस पॉइंट छः दो परसेंट का रिटर्न है। और अगर इनकी एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है तेरह पॉइंट नौ चार परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ डिस्कस किया यहाँ पे एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल का, ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिलेगा ये चीज़ मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है अड़तीस रुपया तीस पैसा। रेटिंग की बात करें तो इसको किसी प्रकार का अभी रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप पाँच सौ रुपये का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है छत्तीस सौ चौरानवे करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया और स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे और आगे चल करके अगर आपको म्यूचुअल फंड में कोई दिक्कत आता हो तो मैं काफ़ी हद तक उसका सॉल्यूशन कर दूंगा। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता इक्यासी हज़ार आठ सौ इकचालीस रुपया, यानी कि एक साल में एसआईपी के थ्रू जो आपको रिटर्न देखने को मिलता वो करीब छत्तीस परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता।
तीन साल के रिटर्न की अगर बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता तीन लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपया, यानी कि तीन साल में आपको एस I P के थ्रू करीब एक सौ ग्यारह परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। और बात करें पाँच साल में तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता आठ लाख अड़तीस हज़ार दो सौ चौवन रुपया, यानी कि एस I P के थ्रू पाँच साल में आपको करीब एक सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड में एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख उनासी हज़ार सात सौ अस्सी रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख पंचानवे हज़ार नौ सौ इकतीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख पैंसठ हज़ार आठ सौ अंठानवे रुपया होता। होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 26 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है State Bank of India financial क्षेत्र, GAIL India Limited energy, Power Grid Corporation of India Limited energy, NTPC Limited energy, Bharat Electronic Limited capital goods, Coal India Limited energy, Life Insurance Corporation of India energy, Petronet LNG Limited energy, General Insurance Corporation of India insurance, SBI Life Insurance Company Limited insurance के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस को देखें तो इक्विटी पे है इक्यानवे पॉइंट पाँच परसेंट और कैश पे है आठ पॉइंट पाँच परसेंट। अब इस इक्विटी को अगर सेक्टर वाइज देखते हैं तो एनर्जी पे है बयालीस पॉइंट दो, फाइनेंशियल पे तेईस पॉइंट आठ, इंश्योरेंस पे दस पॉइंट पाँच, कैपिटल गुड्स पे दस पॉइंट एक, मेटल एंड माइनिंग पे नौ पॉइंट दो और अदर्स पे है चार पॉइंट तीन परसेंट। यानी कि अगर आप S B I P S U fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो इन सारी कैटेगरी पे आपका पैसा डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इसकी एडवांस रेशियो की अगर बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तेरह पॉइंट दो पाँच और पीबी रेशियो दो पॉइंट तीन एक। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप एस I P के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पाँच सौ रुपया से आप अपना एस I P start कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं आपको समझ में आएगा कि क्या हमें S B I P S U fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं S B I P S U fund का जो फंड रिटर्न है वो एक साल में उनासी पॉइंट आठ है, तीन साल में तैंतालीस पॉइंट छः, पाँच साल में उनतीस पॉइंट छः और एनुअल है तेरह पॉइंट नौ का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि इक्विटी सेलेक्टिकल या फिर थीमेटिक कैटेगरी का, एक साल में चौरानवे पॉइंट पाँच, तीन साल में पैंतालीस पॉइंट आठ और पाँच साल में बत्तीस पॉइंट एक है। और रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखेंगे तो एक साल में ये दो नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में भी ये दो नंबर पे रैंक करता है और पाँच साल में भी ये दो नंबर पे रैंक करता है। यानी कि अगर आप एक पीएसयू म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट बना सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे।
इनकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इनका एक्सपेंस रेशियो 0.75% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 30 दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर 20% का आपको टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में 1,25,000 का रिटर्न बनता है तो आपको 12.5% का यहाँ पे टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद अपना पैसा इससे निकालेंगे और एक साल में अगर आपका 1,25,000 का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर आपको 12.5% का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इसके fund house and investment objects की बात करते हैं तो SBI mutual fund total assets में इंडिया पे नंबर 1 पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 10,37,900 करोड़ का। बात करते हैं SBI PSU direct plan growth, ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया sbi mutual fund की तरफ से। रिचार्ड डिसूजा अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 10,37,900 करोड़ का और लेटेस्ट ने भी अड़तीस रुपया तीस पैसा। बात करते हैं SBI PSU direct plan growth, ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीस दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। और इसके फंड बेंचमार्क की अगर बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है BSE PSU total return index. तो जैसे कि आज मैंने इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस किया SBI PSU fund के बारे में, तो अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपका विजन जो होना चाहिए वो लॉन्ग टर्म विजन होना चाहिए। अगर आप तीन साल से पाँच साल तक अपना पैसा को होल्ड करके इसके अंदर रखेंगे तो आगे आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो शॉर्ट टर्म आप एसआईपी नहीं लमसम के थ्रू इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपको काफ़ी तगड़ा रिटर्न देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दो और psu fund काफ़ी अच्छा है, एक तो Aditya Birla Sun Life psu fund, दूसरा इन्वेक्सो इंडिया psu fund और तीसरा जो है sbi psu fund। अगर आप psu fund देख रहे हैं तो आज के डेट में ये टॉप थ्री psu fund है, तो आप इन तीनों के अंदर भी अपना इन्वेस्टमेंट बना सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।